नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 20 सितंबर 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी के साथ एम्ब्रेस करके आगे बढ़ने का है। आज के दिन नए विचारों को आप अपने जीवन में जगह दे सकते हैं, परिस्थितियों को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए कुछ अपने ऊपर काम कर सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन आपके स्वास्थ्य में भी इजाफा करके जाएगा। साथ ही साथ आपके जीवन में चल रही किसी भी परिस्थिति को संभालने के लिए जो नई स्ट्रैटेजी या उसको अरेस्ट करने के लिए, फाइट करने के लिए या उसके साथ जूझने के लिए जो मनोबल या आत्मबल की ज़रूरत है, वो आज का दिन अगर आप सही तरीके से बिताएंगे, इंट्रोस्पेक्टिव जोन को अगर आप थोड़ा सा एक्टिवेट करेंगे तो देखेंगे कि आपके सामने ही उसका समाधान पड़ा हुआ है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आज के दिन की बात करूं वृषभ राशि वालों, तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है। आपको ये भी लग सकता है कि चीज़ें आपके फेवर में नहीं आ रही हैं, लेकिन ये सिर्फ एक टेम्प्रेरी फेज है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव अब आपके फेवर में आता हुआ नजर आएगा। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहें। अगर आपको बीच बीच में कोई कोई भी स्ट्रेस होता है उनके स्वास्थ्य को लेकर तो उसको लाइटली ना लें। सेकेंड हाफ के दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण राय मिल सकती है किसी व्यक्ति विशेष के थ्रू, जो आपको और ज़्यादा बलवान बना के जा सकता है आर्थिक रूप से। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए मिथुन राशि वालों बिल्कुल अनुकूल हैं। मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब आप साझा कर चुके हैं। साथ ही साथ कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशंस जो ऑन एंड ऑफ परिवार में स्टार्ट हो रही थी या होने वाली थी, अब आपको सबक मिल चुका है कि अब आपको नेगेटिव या टॉक्सिक पीपल से या लोगों से या अवस्थाओं से अपने आप को दूर रखना है। या आपके मनोबल को इंटैक्ट रखने के लिए काबिल तारीफ स्टेप आपने लिया है। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में भी इस परिस्थिति को लागू कर लीजिए, आपके लिए अनुकूलता बन जाएगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए आगे बढ़ने का है। आज का दिन उन सभी परिस्थितियों को पीछे छोड़ने का है जो आपको बैकफुट पर लेकर जाती हैं। अपने आप को और स्ट्रॉन्ग करिए, परिस्थितियों को अपने हिसाब से ढालने के लिए मनोबल में थोड़ा सा आपको और पॉजिटिविटी लाने की ज़रूरत है। थोड़ा सा अपने लिए समय बिताइए, परिवार के साथ समय बिताइए, रेजुमिनेट करिए अपने आप को, ताकि आगे की परिस्थिति को हैंडल करने में आप सबल या सक्षम बने। साथ ही साथ अगर आपको लगता है आज के दिन कोई एडेड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन करना चाहिए जो आपका या तो निजी व्यवसाय है या आपका कार्यक्षेत्र में आपको लगता है कोई हेल्पफुल हो सकता है, तो वो आपको कर लेना चाहिए। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए अनुकूलता सिंह राशि वालों सब तरफ से बनी रहेगी। मन आपका शांत रहेगा। माता पिता के प्रति जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी वो आप बखूबी तरीके से निभाते आ रहे हैं। इसी तरह से चलते चलिए, लॉन्ग टर्म में आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिल जाएगी।
लंबे समय से चल रहा अगर आपका कोई कर्जा होगा तो वो भी अब ठीक होता हुआ नजर आएगा। उस कर्जे को जो रीपेमेंट कैपेसिटी है वो आपकी बढ़ेगी, उसको कैसे उस कर्जे को आपको हैंडल करना है वो आपके सामने जो अभी तक सिचुएशन एक चुनौती बनी थी अब आपके सामने ऑप्शंस बन के आ जाएंगे। तो कुल मिला के फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी धीरे धीरे आ रही है। अगर आपके कोई कर्जे थे, कोई डेट था, कोई लोन किसी व्यक्ति विशेष से लिया था तो उसके रीपेमेंट का रास्ता भी अब जनरेट होकर आएगा। नया कामकाज स्टार्ट करने की भी परिस्थिति आपकी हो सकती है। जो लोग कार्य क्षेत्र में हैं वो अपना निजी व्यवसाय अपने लिए या अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए भी स्टार्ट करने की योजना बना सकते हैं, जो भी अब जो अब एग्जीक्यूट हो जाएगी। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। You doing absolutely fine कन्या राशि वालों। आज के दिन आपको किसी व्यक्ति विशेष को लेकर थोड़ी सी चिंता हो सकती है, लेकिन ये आपके ऊपर निर्भर होता है कि आप नेगेटिविटी को कैसे एड्रेस करते हैं। अगर आप नेगेटिव थॉट्स में ज़्यादा अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे तो आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ेगा। अगर आप चीज़ों को नवीनतम स्ट्रैटेजी के साथ एड्रेस करेंगे तो आपकी परिस्थितियाँ पॉजिटिव होंगी। परिस्थिति को कैसे हैंडल करना है ये आपके ऊपर निर्भर करता है। अपने मन को स्थिर रखिए, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा अपने आप आ जाएगा। पॉजिटिव तरीके से जीवन को जीने की अब आपको आप कुछ एक रणनीति बनानी चाहिए और उस पर आपको काम करना चाहिए। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। अगर आप आपने अपनी सभी चीज़ों को पॉजिटिव लेकर चलना चाहते हैं तो परिवार के सभी सदस्यों का आपको कुछ ना कुछ ओपिनियन लेना चाहिए और आगे तभी बढ़ना चाहिए। सबको साथ मिलाकर अगर आप चलेंगे तो परिवार में अगर आपको लगता है थोड़ी सी भी सिचुएशन इधर से उधर हो रही है, वो भी अब नहीं होगी। परिवार का साथ आज के दिन आपके लिए ज़रूरी इसलिए है क्योंकि जो आप आगे की योजनाएं परिवार के लिए बना रहे हैं उस पर सभी लोगों का मत आज के दिन ज़रूरी है, ताकि आगे कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो ना हो। किसी व्यक्ति विशेष के साथ हाउएवर कार्य क्षेत्र में भी आज के दिन कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो अराइज हो सकता है, तो आपका चॉइस ऑफ वर्ड्स आज के दिन लिमिटेड होने चाहिए और सोच समझकर आज के दिन आपको अपनी बात रखने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आज के दिन वृश्चिक राशि वालों कार्य क्षेत्र में आप मिसअंडरस्टूड हो सकते हैं, आपकी सिचुएशंस थोड़ी सी नेगेटिव हो सकती हैं। लंबे समय से चल रहा कोई तनाव आपके लिए आज के दिन टेंशन लेकर आ सकता है, खासतौर पे अगर वो पारिवारिक तनाव हो तो आज के दिन उसको एड्रेस करने के लिए आपको अपनी स्ट्रैटेजीज को रिविजिट करना चाहिए या दूसरी स्ट्रैटेजी को लाना चाहिए। कहने का मतलब कि अभी तक जिस ढर्रे से, जिस पद्धति से आप चीज़ों को एड्रेस कर रहे थे, अब वो नहीं करना चाहिए। अपने मन को और पॉजिटिव करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी अपनी चीज़ों में देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन अगर आपको लगता है कि आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ करना चाहते हैं, हंड्रेड परसेंट आप कर सकते हैं। बस आज के दिन मनोबल को स्ट्रांग करने की ज़रूरत है। नकारात्मक प्रभावों से अपने आप को दूर रखिए।
बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। ओवर एग्जॉस्टिव आज के दिन आपका दिन हो सकता है धनु राशि वालों। मन को शांत रखिए, आज के दिन अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़े से संवेदनशील रहिए, नहीं तो स्वास्थ्य की वजह से आपको कुछ ना कुछ खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। लापरवाही खान पान में ना रखते हुए सूझबूझ का परिचय दीजिए, नियंत्रण में रहिए, संयमित आहार लीजिए। आ, आ, साथ ही साथ आज के दिन अगर आपका कोई इलाज चल रहा है या कोई दवा चल रही है तो उसको आप सीरियसली लें। साथ ही साथ नेगेटिव लोगों, नेगेटिव प्रभावों, नेगेटिव इंफॉर्मेशन को आज के दिन अपने आप से दूर रखें ताकि तनाव आपके जीवन से दूर रहे। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी मकर राशि वालों आपके लिए भी है। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति या बुजुर्गों के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहना है। भाई बंधु आपको सब तरफ से पॉजिटिव आपके मान के चलेंगे और आपके वचनों का भी आज के दिन रिस्पेक्ट मानी जाएगी। लेकिन आज के दिन आप कहीं ना कहीं थोड़े से अस्थिर मन के हो सकते हैं। रेस्टलेसनेस आपको सता सकती है, कोई पुरानी बात किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा कही गई आपको टेंशन में डाल सकती है, इसलिए सूझबूझ का आज के दिन परिचय देने की ज़रूरत है। वो सभी तथ्यों को अपने जीवन से इग्नोर करिए जो आपको स्ट्रेसफुल सिचुएशन में लाकर डालते हैं। स्वास्थ्य के प्रति भी आज के दिन थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जा सकता है। आज के दिन अपने मन को थोड़ा सा काबू में लाने की कोशिश करना है। इमोशनली अगर आप किसी व्यक्ति विशेष की वजह से डिस्टर्ब हो रहे थे तो अब वो परिस्थिति आपके लिए इवन आउट होती है, कुछ ना कुछ रास्ता निकल कर आएगा। वास्तविकता तो यह है कि प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है जितनी आपने ओवर थिंकिंग करके बना ली है। तो उस प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए आपको आज के दिन नई चुनौतियों का सामना करते हुए अपने पर्सपेक्टिव को चेंज करने की कोशिश करनी चाहिए। आज का दिन आपके लिए लाभदायक परिस्थितियां फाइनेंशियली भी लेकर आ सकता है, तो अपॉर्चुनिटीज को राइट तरीके से राइट दिशा में एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा, खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से सिचुएशंस चल रही हैं काबिल तारीफ है, मन आपका शांत है। आज आप अपने और अपने परिवार के लिए बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे। ज़रूरत यह है कि आप किस तरह से चीज़ों को आगे लेकर चलते हैं। आगे आने वाली चुनौतियां आपको फाइनेंशियली थोड़ा सा झकझोर सकती हैं, इसलिए फाइनेंशियल प्लानिंग आज के दिन सोच समझ के करने की ज़रूरत है। अनावश्यक रूप से अननेसेसरी अगर आपको लगता है कि आपको लोन लेना है तभी लीजिए, नहीं तो परिस्थितियों को इग्नोर करने की कोशिश करिए। फालतू के खर्चों से आज के दिन आपको अपने आप को बचाने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र को लेकर सेकंड हाफ के दौरान आपके पास कोई महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन आ सकती है, उसको एक्सप्लोर करना तो आपके लिए आज के दिन लाभदायक साबित हो सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, कल फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।